जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार The Logical Science में। मैं हूं Alok Singh Aatish और आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ALP and technician science express के साथ में क्लास। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सबों को मालूम है कि हम लोग ALP and tech science express session में ALP 2018 के CBT 1 में जो Science क्वेश्चन पूछे गए हैं उसको शिफ्ट वाइज डिस्कस कर रहे होते हैं। तो बिल्कुल आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग 30 अगस्त के फर्स्ट शिफ्ट में जो CBT 1 में क्वेश्चन पूछे गए थे Science के ALP एग्जाम में, उन्हीं सारे क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। साथ ही आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि आज के इस सेशन का जो भी क्वेश्चन है उसका pdf आपको कहाँ मिलेगा, यह हमारे telegram group से मिल जाएगा, जिसका लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से जाकर के ले सकते हैं। बहरहाल आइए अपने सेशन की शुरुआत करते हैं और चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। मेरे मित्र, आपका जो पहला क्वेश्चन है, लेकिन उससे पहले आप सबों को एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना था। बहुत सारे मित्र लगातार कमेंट भी करते हैं कि सर आप ALP का कोई Science का कंप्लीट फाउंडेशन बैच लाओ। भाई मेरे, आप सबों को बताना चाहूँगा कि ALP and technician exam के लिए Science फाउंडेशन बैच चल रहा है, रनिंग है, और ध्यान में रखिएगा कल ही इसमें ग्रेविटेशन स्टार्ट हुआ। और साथ ही बहुत सारे मित्र का ये क्वेरी भी रहता है कि सर इस बैच में हमको क्या फैसिलिटीज़ मिलेगी। तो मेरे मित्र, पहला चीज़ तो आप सबों को बताना चाहूँगा कि ये बैच आपका CBT one, CBT one और साथ में CBT 2 दोनों के लिए है। CBT 1 के लिए जो लाइफ Science के पोर्शन फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी है वो, और साथ ही साथ जो आपके CBT 2 के लिए बेसिक Science एंड ED का पोर्शन है वो, दोनों आपको इस बैच में कराया जाएगा। ध्यान में रखिएगा, रिकॉर्डेड लेक्चर मिलेंगे, साथ में आपको थ्योरी और न्यूमेरिकल दोनों करवाया जाएगा। फिर PYQ ई बुक कंटेंट जो भी होगा वो NCERT बेस्ड होगा और आपको चैप्टर वाइज pdf दिया जाएगा। मेरे मित्र, यकीन मानिए कि अगर आप इतना सा रेगुलरली कर लेते हैं तो 100% आप आश्वस्त रहेंगे कि Science क्या होगा, तो सर आपका होगा, और इसीलिए मैंने यहाँ पे Science तुम्हारा है लिखा है। साथ ही ध्यान दीजिएगा कि जो इस बैच का फी है वो अभी 449 है और ये फी आपका 1 अप्रैल तक रहेगा, यानी कि 1 अप्रैल तक सर आप इसी फी में इस बैच को परचेज कर सकते हैं। 1 अप्रैल के बाद इस बैच का फी इंक्रीज हो जाएगा थोड़ा सा। आप कहेंगे कि सर इस बैच से संबंधित किसी भी तरह का जानकारी हम लोग कहाँ से लेंगे? मेरे मित्र, मैं यहाँ पे इंक्वायरी नंबर नब्बे पैंसठ संतानवे जीरो चार सौ सतहत्तर लिख दे रहा हूँ। आप इस पे व्हाट्सएप या फिर कॉल करके इस बैच के रिगार्डिंग जो भी आपके मन में क्वेरी है वो पूछ सकते हैं। कहाँ पे मिलेगा ये बैच? तो The Logical Science application पे मिलेगा, जिसको आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। अदरवाइज आप इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी जाएंगे तो आपको The Logical Science application का लिंक मिल जाएगा। बहरहाल आइए अपने सेशन की शुरुआत करते हैं।
मेरे मित्र, आपका जो पहला क्वेश्चन है आप सबों के सामने है, बड़ा ही इजी सा सवाल। क्वेश्चन वन आपसे पूछा जा रहा है कि a boy raises a box with a weight of 120 newton through a height of 2 metre, the work done by him is. एक लड़का 120 न्यूटन के वजन वाले बॉक्स को 2 मीटर की ऊंचाई से उठाता है। अब कहा जा रहा है कि इसके द्वारा किया गया कार्य क्या होगा। आप कहेंगे सर बड़ा ही सरल सा सवाल है, क्योंकि हम सबों को मालूम है कि जब भी हम कार्य की बात करते हैं तो हम सभी कहते हैं कि गुरुजी कार्य जो है वो बल गुना विस्थापन होता है, यानी कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का प्रोडक्ट होता है। जब बल और विस्थापन के बीच कोण बन रहा होता है तो आप कहते हैं सर यही कार्य का फॉर्मूला हम लोग बल गुना विस्थापन इंटू क्या लेते हैं, कॉस थीटा लेते हैं। लेकिन यहाँ पे आपका सर लड़का के द्वारा कोई विस्थापन तो उत्पन्न नहीं किया जा रहा है। यहाँ पे क्या किया जा रहा है तो सर कोई बॉक्स है जिसका भार 120 न्यूटन है, उसको 2 मीटर की ऊंचाई तक उठाया जा रहा है। तो आप सभी क्या कहेंगे कि गुरुजी अगर किसी भी वस्तु को किसी ऊंचाई तक उठाया जाएगा तो उसकी स्थिति में परिवर्तन होगा, और यहाँ पे जो उसके स्थिति में परिवर्तन होगा तो वो स्थिति में परिवर्तन लाने के लिए हमको कुछ ना कुछ कार्य करना पड़ेगा। और हम सबों को मालूम है कि किसी ऊंचाई पर, हम सबों को क्या मालूम है कि किसी ऊंचाई पर जो किया गया कार्य होता है, जो किया गया कार्य होता है वो किसके बराबर होता है, तो सर एमजीएच के बराबर होता है। मेरे मित्र आपके क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है कि जो वेट है बॉक्स का, बक्से का, वो 120 न्यूटन है। और सभी को मालूम होना चाहिए कि जब भी हम लोग वेट की बात करते तो क्या कहते हैं कि गुरुजी ये W equals to M G होता है। ध्यान देंगे कि ये mg जो है वो आपके क्वेश्चन में कितना दिया हुआ है, 120 न्यूटन, और ऊंचाई कितनी है सर, 2 मीटर। तो आप क्या कहेंगे कि सर जो क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि लड़का द्वारा किया गया कार्य क्या होगा, तो हम लोग सीधे कहेंगे कि mg का ये जो वैल्यू है ये तो हमारा 120 है, तो यहाँ पे 120 रख देते हैं। और साथ ही ऊंचाई आपका कितना है, तो गुरुजी हमारा ऊंचाई 2 मीटर है, तो 2 रख दीजिए, ये कितना हो जाएगा, आप कहेंगे 240 जूल हो जाएगा। तो सही आंसर क्या होगा, आप सभी कहेंगे option number B is the right answer of this. तो मेरे मित्र जब भी आपसे इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाए, किसी वस्तु को किसी ऊंचाई तक उठाया जा रहा है, उस केस में आपके द्वारा जो किया गया कार्य होगा वो क्या होगा, आप सभी कहेंगे सर एमजीएच के बराबर होगा। उम्मीद करते हैं समझ पाए हो। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2 आपसे क्या पूछा जा रहा है कि निम्न में से विषम को अलग करें। मेरे मित्र विषम को आप कई क्राइटेरिया से अलग कर सकते हैं, लेकिन अगर हम लोग बात करें यहाँ पे सीधे सीधे कि सर तांबा, एल्यूमिनियम, चांदी और कांच दिया हुआ है, तो ये क्या है, तो आप सभी सबसे पहला चीज तो ये ध्यान में रखेंगे ये सभी मेटल के कैटेगरीज में आते हैं, धातु के कैटेगरीज में। और भाई मेरे आप सभी ध्यान में रखना कि अगर हम लोग तांबा की बात करेंगे तो आप सभी क्या कहेंगे कि गुरुजी तांबा जो है वो heat plus electricity, heat plus electricity का क्या होगा, आप कहिएगा बेस्ट कंडक्टर माना जाएगा। हीट प्लस इलेक्ट्रिसिटी का क्या होगा सर, बेस्ट कंडक्टर माना जाएगा।
ये हम लोग कहते भी हैं कि सर जो तांबा होता है उससे उष्मा का भी अच्छा चालन हो जाता है, विद्युत धारा का भी अच्छा चालन हो जाता है। ठीक इसी तरह से एल्यूमिनियम की बात करेंगे तो आप कहेंगे सर ये भी मेटल है and it is the properties of metal, ये मेटल की प्रॉपर्टीज होती है कि they conduct heat and electricity easily. तो जाहिर सी बात है कि एल्यूमिनियम भी क्या करेगा, हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करेगा। मेरे मित्र सिल्वर की बात की जा रही है, आप कहेंगे सर फाइनेस्ट कंडक्टर, सर्वोत्तम चालक इसको बोला जाता है, और साथ ही सर इससे हीट भी प्रवाहित होगी। आप अगर कांच की बात करेंगे तो आप कहेंगे सर कांच तो मेटल है और इसको आपने बोला मेटल की कैटेगरी में रखेंगे, तो फिर इससे क्या हीट पास होगी? मेरे मित्र आप सबों को यहाँ पे ध्यान में रखना होगा कि जो कांच है सर, जो कांच है इसको हम लोग एज ए एक्सेप्शन देखते हैं कि सर ये मेटल के कैटेगरी में तो आता है, बट ये क्या होता है, तो आप सभी कहते हैं कि सर ये जो है ये पुअर कंडक्टर होता है। किसका? तो poor conductor of heat and electricity, poor conductor of heat and electricity. बाकी क्या होते हैं तो हम लोग कहते हैं सर बाकी कंडक्टर होते हैं, लेकिन ये क्या होते हैं सर, पुअर कंडक्टर होते हैं। आप कहेंगे सर हिंदी में, तो सर ये तीनों ए बी सी तीनों क्या हैं आपके, तो आप सभी कहेंगे सर चालक हैं। और चालक कह दिए तो आप ये भी कह सकते हैं सर उष्मा का भी चालन करेगा और साथ ही साथ क्या करेगा, विद्युत का भी चालन करेगा। लेकिन इसकी जब हम लोग बात करेंगे तो क्या कहेंगे कि सर ये कुचालक के श्रेणी में आएगा। किसके श्रेणी में आएगा? इंसुलेटर के श्रेणी में आएगा। तो चला जी आप बताइए कि सही आंसर क्या हो जाएगा। आप सभी कहेंगे sir option number D is the right answer of this. उम्मीद करते हैं समझ पाए हो। आइए बात करते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री, क्या पूछा जा रहा है कि मनुष्यों के लिए श्रव्य ध्वनि की आवृत्ति रेंज, आवृत्तियों की रेंज कितनी होती है? What is the range of frequencies of sound waves audible to human beings? मेरे मित्र बहुत ही सरल सा क्वेश्चन है। जब भी हम लोग बात करते हैं चेला जी किसकी, साउंड की, तो आप सभी कहते हैं कि गुरुजी sound is the form of energy which give us a sensation to hearing anything. ध्वनि जो है वो ऊर्जा का एक रूप है जो हमें किसी भी चीज को सुनने के लिए क्या करता है, क्षमता प्रदान करता है। और मेरे मित्र जब आप ये कह रहे हो कि सर साउंड जो है it is the form of energy, ये एनर्जी का रूप है, मतलब जहां कहीं भी ध्वनि जाएगा, जहां कहीं भी ध्वनि अगर जाएगा तो सर वो किस रूप में जाएगा? आप कहेंगे सर जहां कहीं भी ध्वनि जाएगा तो हम लोग कहेंगे कि वो तरंग के रूप में जाएगा। किस रूप में जाएगा? तरंग के रूप में जाएगा, वेव के रूप में जाएगा। और मेरे मित्र चूंकि साउंड जो है वो वेव के माध्यम से एक जगह से दूसरी जगह प्रोपेगेट होती है, एक जगह से दूसरी जगह जाती है, तो हम लोग ये कहते हैं सर कि एक्चुअली जो ये एक जगह से दूसरे जगह जाती है, इस दौरान इसकी अपनी कुछ प्रॉपर्टीज होती है। जैसे कि हम लोग कहते हैं सर तरंग दैर्ध्य हो जाता है। क्या हो जाता है सर? तरंग दैर्ध्य हो जाता है। फिर हम लोग क्या कहते हैं तो सर उसकी अपनी कुछ फ्रीक्वेंसी भी होती है। मेरे मित्र आप सबों को यहाँ पे ये ध्यान में रखना होगा कि जितने भी हम लोग अपने आसपास में नॉइज सुनते हैं, सारे नॉइज, या आप नॉइज नहीं कह सकते, साउंड कह सकते हैं। नॉइज इन द सेंस हो जाता है एक्सेसिव साउंड, तो हम नॉइज नहीं कह सकते। जितने भी आप अपने आसपास में ध्वनि को सुनते हैं सर, वे सभी तो ऑडिबल हैं, लेकिन कुछ ऐसी साउंड भी होती है जिसको आप नहीं सुन सकते हैं। या तो उसकी फ्रीक्वेंसी बहुत लो होती है या फिर उसकी फ्रीक्वेंसी बहुत हाई होती है। आप कहेंगे सर ऐसा क्या होता है? मेरे मित्र आप सभी ध्यान में रखेंगे कि साउंड को, साउंड को उसके फ्रीक्वेंसी के बेस पे, साउंड को, साउंड को हम लोग उसके फ्रीक्वेंसी यानी कि उसके आवृत्ति के आधार पे या आवृत्ति के रेंज के बेस पे तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। कौन कौन सा? तो आप सभी ध्यान में रखेंगे कि पहला होता है आपका infrasonic sound, infrasonic sound, infrasonic sound. मेरे मित्र इसी को हम लोग क्या कहते हैं? तो इसको हम लोग अपश्रव्य ध्वनि तरंग कहते हैं। इसको हम लोग क्या कहते हैं? अपश्रव्य ध्वनि तरंग कहते हैं। और ध्यान में रखिएगा कि इसकी आवृत्ति कितनी होती है? तो सर इसकी आवृत्ति 20 हर्ट्ज से नीचे की होती है। इसकी आवृत्ति कितनी होती है सर? 20 हर्ट्ज से नीचे की होती है। और मेरे मित्र एक होता है आपका अल्ट्रासोनिक साउंड। एक कौन सा होता है? अल्ट्रासोनिक साउंड, जिसको हम लोग क्या कहते हैं? तो सर इसको हम लोग पराश्रव्य ध्वनि तरंग कहते हैं। क्या कहते हैं? पराश्रव्य ध्वनि तरंग कहते हैं। ठीक है। और ध्यान में रखेंगे कि इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी होती है? तो सर इसकी फ्रीक्वेंसी 20,000 हर्ट्ज से ज्यादा होती है। यानी कि वैसा ध्वनि तरंग जिसकी फ्रीक्वेंसी आवृत्ति 20,000 हर्ट्ज से ज्यादा हो, उसको हम लोग पराश्रव्य ध्वनि तरंग कहते हैं। मेरे मित्र ध्यान में रखेंगे कि एक किलो हर्ट्ज 1000 हर्ट्ज होता है। यानी कि अगर हम कहीं पे, अगर हम कहीं पे एक के एच जेड लिखते हैं तो ये कितना होगा? 1000 हर्ट्ज होगा। तो यहाँ पे आपका 20,000 हर्ट्ज है, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे कि सर ये 20 किलो हर्ट्ज हो जाए। क्या हो जाएगा? 20 किलो हर्ट्ज हो जाएगा। साथ ही मेरे मित्र आप सभी ध्यान में रखेंगे कि एक तीसरा भी आपका फॉर्म होता है किसका सर? साउंड का, और वो क्या है? तो सर वो है श्रव्य ध्वनि तरंग। वो क्या है? श्रव्य ध्वनि तरंग। मेरे मित्र ध्यान में रखना, इसी को हम लोग क्या कहते हैं? इसी को हम लोग ऑडिबल साउंड वेव कहते हैं। ऑडिबल साउंड वेव कहते हैं। आप सभी याद रखेंगे इसकी फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के बीच की होती है। इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी होती है? 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के बीच होती है। मतलब क्या हुआ कि अगर कोई भी साउंड वेव जिसकी फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के बीच का है, उसको हम लोग सुन सकते हैं, और वो क्या होती है? सुनने योग्य ध्वनि होती है।
जबकि अगर हम लोग बात करते हैं अपश्रव्य ध्वनि तरंग की और पराश्रव्य ध्वनि तरंग की, तो सर इस दोनों ही ध्वनि तरंग को मनुष्य के द्वारा नहीं सुना जा सकता है। और याद रखेंगे कि अपश्रव्य ध्वनि तरंग की बात की जाएगी तो इसकी फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से नीचे होगी, पराश्रव्य ध्वनि तरंग की बात की जाएगी तो इसकी फ्रीक्वेंसी क्या होगी सर, 20,000 हर्ट्ज से ऊपर का होगा। मेरे मित्र जब आप श्रव्य ध्वनि तरंग के लिए ये कह रहे हो कि गुरुजी इसका जो रेंज होता है वो 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज होता है, तो 20,000 हर्ट्ज को तो हम लो, हम लोग किलो हर्ट्ज भी कह सकते हैं। आप कहेंगे बिल्कुल 20 के एच जेड कह सकते हैं, बिल्कुल कह सकते हैं। आपसे सवाल यही करा जा रहा है कि मनुष्य के लिए श्रव्य ध्वनि की आवृत्ति की रेंज कितनी होती है, सुनने योग्य जो ध्वनि तरंग होती है उसकी आवृत्ति की रेंज कितनी होती है। आप कहेंगे सर पहला ऑप्शन में 16 किलो हर्ट्ज से 200 किलो हर्ट्ज दिया हुआ है, नहीं होगा। दूसरा है आपका 16 किलो हर्ट्ज से 16 किलो हर्ट्ज, गलत है। तीसरा है सर 16 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज और चौथा है 14 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज। मेरे मित्र आप क्या कहेंगे कि सर 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तो दिया नहीं है, तो यहां पे हमको क्वेश्चन को तो स्किप नहीं करना होगा, क्वेश्चन में तो टिक लगा के आएंगे। तो सबसे सुटेबल आपको क्या लगता है, तो आप कहेंगे सर जो श्रव्य ध्वनि तरंग की रेंज होती है वो 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज होती है, लेकिन यहाँ पे 20 हर्ट्ज नहीं है, 16 हर्ट्ज है। तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग और ऑप्शन के अकॉर्डिंग हम ये मान के चलेंगे कि सही आंसर हमारा क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। क्वेश्चन को स्किप नहीं करना है कि 20 नहीं है तो हम टिक नहीं करेंगे, हम लोग टिक करेंगे 16 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज, क्वेश्चन के ऑप्शन की स्थिति को देखते हुए। क्यों? क्योंकि सभी का जो लोअर पॉइंट दिया गया है सर वो 16 और 14 दिया गया है, तो सर 14 तो बहुत नीचे हो जाता है, जबकि जो अपश्रव्य ध्वनि तरंग होती है और श्रव्य पर पराश्रव्य ध्वनि तरंग होती है, इस दोनों के बीच का जो ध्वनि तरंग है उसको हम लोग सुनेंगे। तो सर अपश्रव्य को 16 किलो हर्ट्ज के अनुमा, अनुमातांक में भी लिया जाता है, लेकिन स्टैंडर्ड रूप में आप 20 हर्ट्ज ही याद रखेंगे। जब क्वेश्चन आपको ऐसे मिलेगा तो आप इसको डील कुछ इसी तरीके से कर लेंगे। उम्मीद करते हैं समझ पाए होंगे। बात करते हैं सर अगले क्वेश्चन। अगला question, question number 4, which of the following is added to iron to make iron hard and strong। मेरे मित्र आप सबों को मालूम है कि अगर हम लोगों को लोहा को और ज्यादा मजबूत बनाना होता है तो हम लोग कहते हैं सर इस्पात बना दो, और आप सभी क्या कहते हो कि गुरुजी इस्पात बोले तो स्टील की बात हम लोग कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? स्टील की बात कर रहे हैं। और ये जो स्टील होता है ये किसका मिश्रण होता है? तो सर आयरन का मिश्रण होता है। साथ ही क्या होता है सर? तो सर इसमें क्रोमियम भी होता है और क्या होता है? तो गुरुजी कार्बन होता है। क्या होता है? कार्बन होता है। क्वेश्चन करा जा रहा है कि लोहे को कठोर और मजबूत बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन मिलाया जाता है? तो सर जस्ता मिलाया नहीं जाता है, सोडियम मिलाया नहीं जाता है, तांबा मिलाया नहीं जाता है, मिलाया कौन जाता है? तो सर इसमें कार्बन होता है तो कार्बन मिलाया जाएगा, इसीलिए सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ध्यान में रखिएगा ये इस्पात जो होता है वो सर आयरन से बहुत ज्यादा मजबूत होता है और साथ ही ये जो है सर इस पे जंग भी बहुत कम लगता है, यानी कि आप कह सकते हो कि जंग रोधी भी ये होता है। आइए बात करते हैं सर अगले क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव, आपसे क्या पूछा जा रहा है कि alkali metals are assigned which group in the modern periodic table. क्षार धातुओं को, क्षार धातुओं को आधुनिक आवर्त सारणी में किस समूह में रखा गया है? तीसरा समूह, दूसरा समूह, अठारहवां समूह, पहला समूह, क्या होगा इसका आंसर? मेरे मित्र एक चीज तो आप यहाँ पे क्लियर कर लेंगे कि जब भी हम लोग अपने आवर्त सारणी की बात करेंगे, जब भी हम लोग अपने आवर्त सारणी की बात करेंगे तो आप सभी ये याद रखना कि आपके आवर्त सारणी में टोटल वर्ग की संख्या कितनी है चेला जी? टोटल वर्ग की संख्या अठारह है और प्रत्येक वर्ग का कुछ ना कुछ नाम है। जैसे अगर हम लोग बात करेंगे वर्ग एक की, तो आप सभी कहना कि वर्ग एक को क्षारीय धातु कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा चेला जी? क्षारीय धातु, जिसको हम लोग अल्कली मेटल कहते हैं। वर्ग दो को क्या कहा जाएगा? तो आप सभी चेला जी याद रखेंगे वर्ग दो को क्षारीय मृदा धातु कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा? क्षारीय मृदा धातु कहा जाएगा। वर्ग तीन से लेकर के चेला जी बारह तक के जो तत्व होंगे इसको हम लोग संक्रमण तत्व कहेंगे। क्या कहेंगे? संक्रमण तत्व कहेंगे। वर्ग तेरह के जो तत्व होंगे, वर्ग तेरह के जो तत्व होंगे इसको हम लोग क्या कहेंगे? तो आप सभी याद रखना इसको हम लोग एल्युमिनियम ग्रुप कहते हैं, क्योंकि इसी में आपका क्या मिलता है तो गुरुजी हमको एल्युमिनियम मिलता है। और साथ ही मेरे मित्र आप सभी ध्यान में रखना कि जब हम लोग वर्ग चौदह की बात करेंगे, किसकी बात करेंगे? वर्ग चौदह की बात करेंगे, तो आप सभी क्या कहेंगे इसको? आप सभी याद रखना कि इसको टेट्रल समूह बोला जाता है। क्या बोला जाता है? टेट्रल समूह बोला जाता है। और चेला जी अगर बात की जाएगी वर्ग पंद्रह की, तो आप सभी याद रखना इसको नाइट्रोजन फैमिली बोला जाता है। क्या बोला जाता है? नाइट्रोजन फैमिली, या फिर इसको निक्टोजेन भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? निक्टोजेन बोला जाता है। और साथ ही चेला जी आप सभी ये ध्यान रखना कि अगर हम लोग बात करेंगे किसकी, वर्ग सोलह की, तो इसको हम लोग चाल्कोजेन फैमिली कहते हैं। क्या कहते हैं? चाल्कोजेन कहते हैं। और अगर हम बात करेंगे वर्ग सत्रह की, तो आप सभी याद रखना कि इसको हैलोजन बोलते हैं। और अगर हम लोग बोलेंगे वर्ग अठारह की, तो आप सभी कहना सर इसको अक्रिय, अक्रिय गैस, अक्रिय गैस समूह बोला जाता है। तो अगर आपको कहीं पे भी आवर्त सारणी के वर्ग से संबंधित क्वेश्चन पूछा जाए कि पहला वर्ग को क्या बोला जाता है, दूसरा वर्ग को क्या बोला जाता है, तीसरा वर्ग को क्या बोला जाता है, तो आप सभी क्या कहेंगे सर ये याद रहेगा तो सारा आंसर हमको मिल जाए। बहरहाल क्वेश्चन करा जा रहा है कि क्षार धातुओं को आधुनिक आवर्त सारणी में क्या कहा जाता है? चेला जी जो आपका क्षार धातु है वो आधुनिक आवर्त सारणी के वर्ग एक में मौजूद है, तो पहला समूह आपके इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। तीसरा समूह आप कहेंगे वर्ग तीन से बारह तक हमारा संक्रमण तत्व कहलाएगा। दूसरा समूह क्षारीय मृदा तत्व। अठारहवां समूह को क्या कहेंगे? आप कहेंगे सर अक्रिय गैस समूह।
उम्मीद है समझ पाए होंगे। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स, मनुष्यों में पाया जाने वाला श्वसन पिगमेंट है। आप सभी कहेंगे सर हम सबों को मालूम है कि जब भी रिस्पिरेटरी पिगमेंट की बात करते हैं तो किसको लेकर के चलते हैं, हीमोग्लोबिन को। मेरे मित्र आप सभी कहते हैं कि सर जो हमारा ब्लड है, जो हमारा ब्लड है इसमें क्या होता है, तो आप कहते हैं सर इसमें हीमोग्लोबिन होता है। क्या होता है? हीमोग्लोबिन होता है। मेरे मित्र आप सभी क्या कहते हैं कि सर ये जो हीमोग्लोबिन है एक्चुअली में ये हीम और ग्लोबिन प्रोटीन से मिलके बना हुआ है, और इसमें क्या होता है सर, आयरन होते हैं जो हमारे बॉडी के अंदर जो ऑक्सीजन होता है उसके साथ क्या करता है, रिएक्ट कर लेता है। यानी कि हीमोग्लोबिन हमारे बॉडी के अंदर ऑक्सीजन के साथ क्या करता है, अभिक्रिया कर लेता है और क्या बना लेता है, तो आप सभी याद रखना चेला जी, ये ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना लेता है। क्या बना लेता है? ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना लेता है। और यही ऑक्सी हीमोग्लोबिन आपके पूरे बॉडी में क्या होती है सर, तो सर संचरित होती है, और इसीलिए हीमोग्लोबिन को क्या बोला जाता है सर, श्वसन पिगमेंट बोला जाता है या श्वसन वर्णक बोला जाता है। तो सही आंसर तो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कि मनुष्य में पाए जाने वाला श्वसन पिगमेंट है। सवाल यह है कि सर ये रोडोप्सिन क्या है, तो मेरे मित्र आप सभी ध्यान में रखना कि रोडोप्सिन जो है वो आपके आंख के रोड सेल में पाए जाने वाली प्रोटीन होती है। मेरे मित्र आप सबों को मालूम होना चाहिए कि आपके आई में दो फोटो रिसेप्टर आपका ऑर्गेन्स है, या आप कह सकते हो कि सर फोटो रिसेप्टर्स कोन और रोड्स हैं। जहां पे कोन जो है, जहां पे आपका कोन जो है ये हायर लाइट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, या आप कह सकते हो व्हाइट लाइट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। जबकि अगर हम रोड सेल की बात करते हैं तो रोड सेल जो है वो डीम लाइट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। मेरे मित्र आप सभी ध्यान में रखना कि आई का जो रोड सेल है इसी में क्या होता है, तो सर रोडोप्सिन पाया जाता है। क्या पाया जाता है सर? रोडोप्सिन पाया जाता है। और मेरे मित्र आप सभी ध्यान में रखेंगे कि रोडोप्सिन को हम लोग क्या कहते हैं, विजुअल पर्पल पिगमेंट कहते हैं। क्या कहते हैं? विजुअल पर्पल पिगमेंट कहते हैं। और मेरे मित्र ये जो रोडोप्सिन है ये एक प्रकार का जी प्रोटीन होता है जिससे ये मिलके बना होता है। और मेनली इसका काम क्या होता है, तो सर मेनली इसका काम होता है लाइट को किस में चेंज करना, इलेक्ट्रिकल सिग्नल में चेंज करना। किस में चेंज करना? इलेक्ट्रिकल सिग्नल में चेंज करना। तो कहीं पे भी आपसे ये पूछा जाए व्हाट इज रोडोप्सिन, तो आप कहेंगे आंख के रोड सेल में पाया जाने वाला प्रोटीन है जो लाइट को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में क्या करता है, परिवर्तित करता है। रोड सेल और कोन सेल क्या है, आप कहेंगे फोटो रिसेप्टर सेल है। क्या है सर? फोटो रिसेप्टर सेल है जो कहां पाए जाते हैं, हमारे आई में पाए जाते हैं। कोन किसके लिए होता है सर? व्हाइट लाइट के लिए रिस्पॉन्सिबल, और रोड सर डीम लाइट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। मेरे मित्र मेलानिन की बात की जा रही है, मेलानिन क्या होगा? आप कहेंगे सर ये हमारे स्किन के कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, यानी कि स्किन कलर पिगमेंट इसको हम लोग कह सकते हैं।
नेक्स्ट है क्लोरोफिल, आप सबों को मालूम है कि इसको हम लोग प्रकाश संश्लेषक वर्णक बोलते हैं। ये क्या करता है? तो प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में सनलाइट को ट्रैप करता है, फंसाता है। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन बड़ा ही सरल सा कि सोडियम कार्बोनेट का रासायनिक सूत्र है, आप सभी कहेंगे सर Na2CO3। जब भी सवाल की जाएगी सोडियम कार्बोनेट का रासायनिक सूत्र है, आप कहेंगे Na2CO3। मेरे मित्र ध्यान में रखिएगा कि अगर बात की जाएगी किसकी, बात की जाएगी वॉशिंग सोडा की, बात की जाएगी किसकी, वॉशिंग सोडा की, तब आप कहना Na2CO3 10H2O, 10H2O। और ध्यान में रखेंगे कि ये Na2CO3 को, NO, Na2CO3 को हम लोग क्या कहते हैं, सोडा एस भी कहते हैं। क्या कहते हैं सर? सोडा एस भी कहते हैं। ये चीज भी आप ध्यान में रखेंगे, आपके लिए बहुत ही जरूरी है। ध्यान में आप ये भी रखिएगा कि अगर कहीं पे बात की जाएगी सोडियम बाइकार्बोनेट की, किसकी बात की जाएगी चेला, सोडियम बाइकार्बोनेट की, तब आप सभी क्या कहेंगे, तब आप सभी कहेंगे NaHCO3। क्या कहेंगे, NaHCO3। ध्यान में रखिएगा कि NaHCO3 को हम लोग और किस नाम से जानते हैं, तो सर जी इसको हम लोग बेकिंग सोडा के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से? बेकिंग सोडा के नाम से भी जानते हैं। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन। अगला question, question number eight, which of the following is used to get relief when you have been stung by a honey bee. मधुमक्खी द्वारा काटे जाने पर राहत पाने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? मेरे मित्र पहले तो आप हमको ये बताओ कि आपको अगर मधुमक्खी डंक करे, चींटी डंक करे, तो मधुमक्खी या चींटी के डंक में कौन सा एसिड रिलीज होता है? आप कहेंगे फॉर्मिक एसिड रिलीज होता है। तो भाई मेरे जो मधुमक्खी आपको काटता है या चींटी काटती है वहां पे आपको जलन होता है, किसके वजह से? फॉर्मिक एसिड की वजह से। कोई भी एसिड न्यूट्रलाइज किससे होगा सर? बेस के सहारे होगा। तो चेक कर लेते हैं कौन बेस है। आपका पहला ऑप्शन है साधारण नमक, तो आप सभी क्या कहेंगे कि सर साधारण नमक की अगर हम लोग बात करेंगे तो NaCl होगा। हमको तो एसिड रिलीज किया जा रहा है हमारे बॉडी में मधुमक्खी द्वारा काटे जाने पे, उसको बेस चाहिए, लेकिन NaCl क्या है सर? सॉल्ट है। नेक्स्ट है वॉशिंग सोडा। आप कहेंगे सर बिल्कुल इसकी प्रकृति कैसी होगी? तो सर इसकी जो प्रकृति होगी वो बेसिक होगी, बेसिक नेचर की होगी, लेकिन मधुमक्खी वगैरह के काटने पे हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं? बेकिंग सोडा का इस्तेमाल करते हैं, जिसका फॉर्मूला हम लोग क्या लिखते हैं सर? NaHCO3 लिखते हैं। क्या लिखते हैं सर? NaHCO3 लिखते हैं। एसिटिक एसिड आपको कहां पे मिलेगा? तो सर एसिटिक एसिड जो है वो हमको सिरका से प्राप्त होगा। किससे प्राप्त होगा? सिरका से प्राप्त होगा। और मेरे मित्र आप सभी ध्यान में रखना कि 5 से 8% एसिटिक अम्ल का जलीय विलयन क्या कहलाता है सर जी? सिरका कहलाता है। उम्मीद है समझ पाए होंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 9, बड़ा सरल सा सवाल है। आपसे पूछा जा रहा है कि M1 KG द्रव्यमान वाले एक लकड़ी के तख्ते पर 5 न्यूटन का बल लगाने पर यह 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के त्वरण से आगे बढ़ता है। चेला जी थोड़ा सा यहाँ पे ये यूनिट इसका गलत लिखा हुआ है, हम यहाँ पे सही लिख दे रहे हैं, 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के त्वरण से आगे बढ़ता है। M2 KG द्रव्यमान वाला एक अन्य तख्ता समान बल लागू होने पर 20 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के त्वरण से आगे बढ़ता है। यदि दोनों तख्ते को एक दूसरे के साथ बांध दिया जाए और उन पर समान बल लगाया जाए तो त्वरण कितना होगा? मेरे मित्र ये क्वेश्चन मैंने अपने क्लासरूम में डिटो बताया है अभी हाल फिलहाल में ही, और आपके इस शिफ्ट में ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। बहुत इजी सा सवाल है, इसके लैंग्वेज पे आप सभी मत जाना। आपके क्वेश्चन में ये कहा जा रहा है कि M1 KG, मान लो कि ये आपका एक कोई ऑब्जेक्ट है, इसका द्रव्यमान कितना है M1, इस पे कितना बल लग रहा है चेला जी? 5 न्यूटन का बल लग रहा है। कितना एक्सेलरेशन प्रोड्यूस हो रहा है? तो गुरुजी 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का एक्सेलरेशन प्रोड्यूस हो रहा है। फिर दूसरा है आपका M2, दूसरा क्या है आपका M2, इस पे क्या हो रहा है? तो गुरुजी सेम बल लग रहा है, कितना? 5 न्यूटन का। कितना एक्सेलरेशन हो रहा है? 20 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। आपसे कहा जा रहा है कि दोनों को बांध दिया जाए और फिर इस पे 5 न्यूटन का ही बल लगाया जाए, तब त्वरण कितना होगा? आप क्या कहेंगे कि सर लॉजिक ये है कि पहले हमको दोनों के मास निकालना होगा, अच्छा तब ना जोड़ेंगे बांधेंगे तो हमको त्वरण मिलेगा। आप कहेंगे सर पहले तो मास निकालिए, तो मास निकालना आसान नहीं है, ध्यान देना कि F इक्वल टू क्या कहते हो चेला? आप कहोगे सर एम ए। तो ये बताओ M इक्वल टू क्या होगा? आप कहिएगा सर F बटा ए। अच्छा चेला जी A इक्वल टू क्या हो जाएगा? आप कहिएगा F बटा M। तो मेरे मित्र यहां पे आपका अगर हम बात करें मास m1 की, किसकी बात करें? M1 की, तो आप सभी क्या कहोगे कि सर फोर्स है 5 और हमारा एक्सेलरेशन है 10, तो 5 एकम 5, 5 दूना 10, यहाँ पे जो मास होगा वो कितना होगा? 0.5 केजी। अब यहाँ पे अगर हम m2 की बात करें, आप कहोगे बल तो वही होगा, ये 5 एकम 5, पंचों का 20, ये हो जाएगा 0.25 केजी। चला जी आपके क्वेश्चन में कहा जा रहा है दोनों को जोड़ दिया जाए, अब फिर उस पे 5 न्यूटन का बल लगाया जाए, तो मास जो है m1 प्लस m2 वो तो जुट न जाएगा चला। अब बल कितना लगेगा? आप कहेंगे सर 5 न्यूटन। तो आप पूछा जा रहा है एक्सेलरेशन क्या होगा, आप क्या कहिएगा कि सर जब मास इसका आप जोड़ने की बात कर रहे हैं, जब मास जोड़ने की बात कर रहे हैं तो 0.5 0.25 कितना हो जाएगा? 0.75। तो हम ये कह सकते हैं, हम ये कह सकते हैं कि सर यहाँ पे, यहाँ पे मैं अगर एक्सेलरेशन निकालूं m1 प्लस m2 के लिए, तो आप कहेंगे सर F इक्वल टू अभी जस्ट ma लिखा था, a इक्वल टू F बटा m हो जाएगा। तो चेला जी F कितना है? 5, अब बटा mass m1 plus m2 0.5 plus 0.25 कितना हो जाएगा 0.75। पॉइंट हटा के ऊपर 500 रख दीजिए, सॉल्व कीजिएगा 6.66 के समथिंग आएगा। देख लीजिए ऑप्शन में क्या है, 6.67, 1.67, 5.67, 4.67। क्या कहिएगा कि गुरुजी जब आप कह रहे हो 6.6 के समथिंग आएगा तो सही आंसर तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बिल्कुल सर। तो जब भी आपको इस टाइप का सवाल मिले मेरे मित्र, आप इसको इसी तरीके से सॉल्व करेंगे, आसानी होगी आपके लिए। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10, बड़ा ही सरल सा सवाल है सर और मेरे ख्याल से आप इसका जवाब आसानी से दे देंगे। दो कण जिनका आवेश Q1 और Q2 है, एक दूसरे से कुछ दूरी पर रखे गए हैं। मेरे मित्र यहाँ पे एक हमारा Q1 है और दूसरा हमारा Q2 है और ये एक दूसरे से कुछ दूरी पे रखा गया है। इनके बीच एक बल उत्पन्न होता है। यदि दूरी एक बटा पांच की कमी की जाती है तो दोनों के बीच बल कितना होगा? आप कहेंगे सर अगर ये दोनों आर डिस्टेंस पे है तो F equal to K into Q one into Q two बटा आर स्क्वायर हम लोग लिखेंगे। मेरे मित्र ये कहा जा रहा है कि यहाँ पे अगर इसकी बीच की दूरी को एक बटा पांच कर दिया जाए तो आप क्या कहिएगा कि गुरुजी जब इसके बीच की दूरी मान लीजिए एक था, तब यहाँ पे तब यहाँ पे हमारा ये फॉर्मूला था, जब बीच की दूरी को एक बटा पांच कर दिया जाएगा तो F equal to K into Q one into Q two अब बटा क्या हो जाएगा वन बटा फाइव का स्क्वायर। आप कहेंगे कि sir F equal to K into हो जाएगा ये हमारा Q one into Q two, Q one into Q two अब बटा एक बटा पच्चीस। आप फिर से कहेंगे कि सर इसको हम लोग F equal to क्या लिख सकते हैं, K sorry F equal to क्या लिख सकते हैं पच्चीस K Q one into Q two अब बटा वन। मेरे मित्र जब आप इसके बीच में दूरी को एक रख रहे थे तो आपका ये बल कितना आ रहा था, तो सर इतना आ रहा था। अब जब आप एक बटा पांच कर दे रहे हैं तो आपका बल जो है वो कितना आ रहा है, तो सर ये पूरा तो एक के बराबर है, यानी कि हम कहेंगे पहला वाला जो है उसका पच्चीस गुना आ रहा है। बिल्कुल सही सर, यानी कि फोर्स हमारा क्या होगा, आप कहेंगे 25 F हो जाएगा। तो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो। ध्यान में रखिएगा कि यहाँ पे K का वैल्यू हम लोग वन बटा four pi epsilon naught into epsilon R भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सवाल सीधा था। और ऐसे भी जो आपका दो चार्ज अगर एक दूसरे से कुछ दूरी पर स्थित है तो उसके बीच में जो लगने वाला आकर्षण बल होता है वो उसके बीच की दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो अगर दूरी बढ़ेगी तो चार्ज क्या होगा हमारा, घटे, सॉरी बल क्या होगा, घटेगा। और अगर दूरी घटेगी तो चार्ज हमारा क्या होगा, आप कहेंगे सर बढ़ जाएगा। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, निम्नलिखित में से किसमें परिवर्तन करके किसी पदार्थ को एक अवस्था यानी कि रूप से दूसरे में परिवर्तित किया जा सकता है? मेरे मित्र यहाँ पे जो पदार्थ के अवस्था परिवर्तन की बात की जा रही है वो क्या है, तो किसी भी पदार्थ का सॉलिड से लिक्विड में चले जाना, लिक्विड से गैस में चले जाना। आप सभी ध्यान में रखना, यूं तो हमारे पास पदार्थ की पांच अवस्था है और पांच अवस्था में अगर हम लोग बात करते हैं तो कौन कौन है सर, सॉलिड है, लिक्विड है, गैस है, प्लाज्मा है।
और साथ में क्या है सर, बीईसी है। मेरे मित्र अगर आपको सॉलिड से लिक्विड में जाना होगा तो आप क्या करेंगे सर, हीट देंगे। लिक्विड से गैस में जाना होगा तो क्या करेंगे सर, हीट देंगे। और ध्यान दीजिएगा कि गैस से अगर आपको प्लाज्मा में जाना होगा, गैस से अगर प्लाज्मा में जाना होगा तो आप क्या करेंगे, आयोनाइजेशन की प्रक्रिया को डन करेंगे। तो मेरे मित्र आप सभी ध्यान में रखना कि किसी भी पदार्थ के अवस्था में परिवर्तन दाब और ताप दोनों से हो सकता है। किसी भी पदार्थ के अवस्था में परिवर्तन दाब और ताप दोनों से हो सकती है और किसी भी पदार्थ के अवस्था में परिवर्तन के लिए टेम्परेचर और प्रेशर का होना बहुत ही जरूरी होता है। तो आपसे जो सवाल करा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किसमें परिवर्तन करके किसी पदार्थ को एक अवस्था यानी कि रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित किया जा सकता है, तो सर तापमान में परिवर्तित करके पदार्थ की अवस्था को एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित किया जा सकता है। बाकी आकार से कोई लेना देना नहीं है। और डेंसिटी की बात की जाएगी तो आप सभी कहेंगे सर जी ये मास बटा वॉल्यूम हो जाएगा। क्या हो जाएगा, मास बटा वॉल्यूम हो जाएगा। और साथ ही अगर हम लोग आयतन की बात करेंगे तो आप कहेंगे सर जब हम लोग D इक्वल टू एम बटा भी कह रहे हैं तो हम ये कह सकते हैं कि m इक्वल टू क्या हो जाएगा, dV, और v इक्वल टू क्या हो जाएगा, तो m बटा d, यानी कि मास बटा डेंसिटी, द्रव्यमान बटा घनत्व, तो क्या हो जाएगा हमारा आयतन हो जाएगा। आइए बात करते हैं अगले सवाल की। अगला सवाल बड़ा ही आसान सा कि बैटरी टर्मिनल से वैसे ही संबंधित है जैसे चुंबक डैश से संबंधित है। मेरे मित्र अगर हम लोग किसी भी बैटरी की बात करते हैं या सिंपल आप सोचो किसी हम सेल की बात करते हैं तो सेल में पॉजिटिव और नेगेटिव होता है, पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल। अब बहुत सारा सेल संयोजित होगा तो क्या बनेगा, बैटरी, लेकिन उसमें भी तो पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल होंगे। मेरे मित्र अगर हम लोग यहीं पे किसी चुंबक की बात करते हैं तो हम लोग कहते हैं सर चुंबक में भी तो नॉर्थ पोल और साउथ पोल होता है, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव होता है। मतलब ये हुआ कि जिस तरह कोई सेल या बैटरी अपने टर्मिनल से जुड़ा हुआ होता है, ठीक उसी तरह से चुंबक में क्या होता है सर, ध्रुव होता है। तो सवाल ये करा जा रहा है कि बैटरी टर्मिनल से वैसे ही संबंधित है जैसे चुंबक किससे संबंधित होगा, ध्रुव से संबंधित होगा। मेरे मित्र ध्यान में रखना यहाँ पे प्रतिकर्षण रिपेल की बात की जा रही है, तो आप सभी हमेशा ध्यान में रखेंगे कि सेम पोल, चुंबक के जो सेम पोल होंगे वो हमेशा एक दूसरे को क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे, यानी कि आकर्षित करेंगे। सॉरी, सेम पोल अट्रैक्ट नहीं करेगा, सेम पोल चला रिपेल करेगा, ठीक है। और जब भी हम लोग बात करेंगे किसकी, अपोजिट पोल की, जब भी बात करेंगे अपोजिट पोल की तो आप सभी याद रखना अपोजिट पोल एक दूसरे को क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। जैसे नॉर्थ और नॉर्थ एक दूसरे को रिपेल करेंगे, साउथ और साउथ एक दूसरे को रिपेल करेंगे, लेकिन नॉर्थ और साउथ अट्रैक्ट करेंगे, साउथ और नॉर्थ एक दूसरे को क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे।
आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। आपसे पूछा जा रहा है कि निम्न में से किस राशि का मान स्थान बदलने पर भी परिवर्तित नहीं होता है। ऑप्शन है गुरुत्वाकर्षण, द्रव्यमान, घर्षण के कारण बल, वजन। क्या होगा इसका आंसर? मेरे मित्र बहुत ही इजी सा सवाल है और सही आंसर आप सबों से उम्मीद करूंगा। सही आंसर क्या होगा नीचे कमेंट करके जरूर बताइए, आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। बहरहाल अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, यांत्रिक ऊर्जा किसके बराबर होती है? आप सभी कहेंगे गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा के बराबर होती है, और मैंने कई बार बताया है तो सर इसमें कोई लाग लपेटा है नहीं ऑप्शन नंबर ए में सर, ठीक है। बाकी के आप देख रहे हैं कि गतिज ऊर्जा प्लस विद्युत ऊर्जा है, गतिज ऊर्जा प्लस ऊष्मीय ऊर्जा है, गतिज ऊर्जा प्लस रासायनिक ऊर्जा है। ध्यान दीजिएगा अगले क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपसे यह कहा जा रहा है कि धोवन सोडा में क्रिस्टलीकरण के पानी की प्रतिशत मात्रा कितनी। मेरे मित्र आप सभी ध्यान में रखना कि जब हम लोग धवन सोडा के लिए Na2CO3 10H2O formula लिख रहे होते हैं तो यहाँ पे जो 10H2O है ये क्या है, क्रिस्टलीकरण का पानी है। तो आपसे ये पूरा आपसे ये पूछा जा रहा है कि इस पूरे धवन सोडा में जो 10H2O है वो कितना प्रतिशत है। तो आप सभी क्या कहेंगे कि गुरुजी पहले तो हमको इस पूरा का ये निकालना होगा, मास निकालना होगा। तो मेरे मित्र आप सभी यहाँ पे क्या कहेंगे कि सर सोडियम के एक परमाणु का द्रव्यमान हम लोग कितना लेते हैं, तो आप कहेंगे तेईस लेते हैं, तो दो गो है तो ये छियालीस हो जाएगा, कार्बन एक गो है तो बारह और ऑक्सीजन तीन गो है तो आप क्या कहिएगा सर सोलह तिया अड़तालीस, यानी कि छियालीस बारह और अड़तालीस। अब प्लस ध्यान दीजिएगा H2O का एटॉमिक मास कितना होता है सर पूरे जल का, तो हम लोग कहते हैं सर अठारह, अब यहाँ पे दस है तो अठारह अठारह गुना दस ये कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी। तो इसमें सर एक सौ अस्सी तो जुटेगा भी आपका। अब आप सबको जोड़े तो क्या कहेंगे सर जीरो है यहाँ पे, आठ दो दस और छह सोलह, सोलह में आपका छह आ जाएगा, आठ एक नौ, नौ चार तेरह, एक चौदह और चार अठारह, और फिर आपके पास कितना बचा एक, और एक यहाँ है, ये कितना हो गया दो सौ छियासी। भाई मेरे Na2CO3 10H2O का पूरा अनुभार कितना है, Na2CO3 10H2O का पूरा अनुभार कितना है सर दो सौ छियासी, दो सौ छियासी। ध्यान में रखिएगा कि इस पूरे अनुभार में जो आपका वाटर है वो कितना है, तो सर 10H2O का जो द्रव्यमान है यानी कि जल का जो द्रव्यमान है वो कितना है सर जी, जल का द्रव्यमान 180 है, कितना है 180। आपसे क्या कहा जा रहा है क्वेश्चन कि धवन सोडा में क्रिस्टलीकरण के पानी की प्रतिशत मात्रा कितनी होगी। अब दो सौ छियासी में 180 कितना है इन्हें निकाल लीजिएगा। दो में 180 कितना प्रतिशत है, ये ना निकलेगा। आप कहेंगे सर आसानी से निकलेगा, तो सही आंसर क्या होगा निकाल कर नीचे कमेंट जरूर कीजिए। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16, आपसे कहा जा रहा है कि NaCl एक लवण है जो बनता है मंद अम्ल और तीव्र क्षार से, तीव्र अम्ल और मंद क्षार से, तीव्र अम्ल और तीव्र क्षार से, मंद अम्ल और मंद क्षार से। क्या होगा इसका आंसर? मेरे मित्र आप सभी क्या कहेंगे कि गुरुजी जब भी हम लोग सॉल्ट की बात करते हैं, जब भी हम लोग सॉल्ट की बात करते हैं इसको तीन कैटेगरीज में रखते हैं। पहला हम लोग क्या कहते हैं, एसिडिक सॉल्ट, जो क्या होता है सर, तो सर ये strong acid, strong acid plus weak base से बना होता है, strong acid plus weak base से बना होता है। दूसरा होता है हमारा sir basic salt, basic salt ध्यान में रखेंगे कि बेसिक सॉल्ट किससे बना होता है, तो sir strong base, strong base और स्ट्रॉन्ग, सॉरी स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड से बना होता है। और एक होता है आपका न्यूट्रल सॉल्ट, न्यूट्रल सॉल्ट जो कि किससे बना होता है, तो सर ये strong acid, strong acid plus strong base से बना होता है, strong acid plus strong base से बना होता है, यानी कि तीव्र अम्ल और तीव्र क्षार से मिलकर बना होता है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? आप सभी कहेंगे कि गुरुजी पहला ऑप्शन है मंद अम्ल और तीव्र क्षार, गलत है। तीव्र अम्ल और मंद क्षार ये भी गलत है। तीव्र अम्ल और तीव्र क्षार, option number C is the right answer of this question. ध्यान में रखेंगे कि NaCl हमारा किस प्रकार का सॉल्ट है, तो सर इसको हम लोग न्यूट्रल सॉल्ट यानी कि उदासीन लवण के रूप में देखते हैं। किस रूप में देखते हैं? उदासीन लवण के रूप में देखते हैं। Next question sir, question number 17, आपसे कहा जा रहा है कि डैश उत्तक रक्त वाहिका के व्यास को बदल देता है। आप कहेंगे सर मांसपेशीय उत्तक। ध्यान में रखिएगा कि जंतु उत्तक की बात करेंगे तो उपकला उत्तक, संयोजी उत्तक, पेशी उत्तक, ये सब के सब क्या होंगे सर? जंतु उत्तक होंगे। और अगर हम लोग बात करेंगे किसकी, प्लांट की, तो आप कहेंगे सर मेरिस्मेटिक टिश्यू है। और फिर उसके बाद जो है हमारा परमानेंट टिश्यू है, उसमें भी सिंपल परमानेंट है, कॉम्प्लेक्स परमानेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहा जा रहा है कि एक खांचे खांचे हुए धनुष से तीर छोड़ते समय धनुष की स्थितिज ऊर्जा किसमें बदल जाती है? जब तीर चेला छोड़ेंगे तो तीर आगे बढ़ेगा, तो जो हमारा स्थितिज ऊर्जा वो किसमें बदल जाएगा? गतिज ऊर्जा में बदल जाएगा। सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ताप ऊर्जा, हीट से जो एनर्जी मिलेगी उसको हीट एनर्जी कहेंगे। रासायनिक ऊर्जा किसी केमिकल से मिलने वाली एनर्जी होगी। साउंड ऊर्जा, आप कहेंगे सर अभी जस्ट बताया है कि sound is also a form of energy.
मेरे मित्र, उम्मीद करते हैं यहाँ तक के सभी क्वेश्चन को आप आसानी से समझ पाए होंगे और अब अगर आपको इस टाइप का प्रश्न दोबारा दे दिया जाए तो आप उसका जवाब भी आसानी से दे सकते हैं। साथ ही उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और हाँ, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि इस तरह के एग्जाम रेलेवेंट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप उसको सबसे पहले देख पाओ। मिलते हैं फिर अगले सेशन में, तब तक के लिए best of luck, thank you, have a nice.